नमस्कार, मैं रवीश कुमार। ऑक्सीजन की सप्लाई कम होने से कितने लोग अस्पताल के भीतर तड़प कर मर गए, KOI JAIL NAHI GAYA. दिल्ली के भी दो अस्पतालों में सैंतीस लोग मर गए। टाइम्स ऑफ इंडिया की रिपोर्ट के अनुसार गोवा के गोवा मेडिकल कॉलेज में ऑक्सीजन की आपूर्ति में बाधा से 80 से अधिक लोग मर गए, KOI JAIL NAHI GAYA. दिल्ली में पोस्टर लगाने के जुर्म में 25 लोग जेल चले गए। दिल्ली पुलिस ने 25 एफआईआर कर दी है। उन लोगों को गिरफ्तार कर लिया है जिनकी एक साल के दौरान कमाई कम हो गई, दिहाड़ी बंद हो गई थी, जिन्हें लगा कि पोस्टर लगाने से कुछ पैसे मिल जाएंगे। इंडियन एक्सप्रेस में गिरफ्तार हुए लोगों का ब्यौरा भी छपा है। मोदी जी हमारे बच्चों की वैक्सीन विदेश क्यों भेज दिया, इतना ही लिखा है इस पोस्टर में। लेकिन सार्वजनिक संपत्ति को विकृत करने के आरोप में मामला दर्ज हो गया और गिरफ्तारियां हो गईं। ऐसी खबरों को देखकर आप थोड़ा और डरे होंगे कि लोग भले तड़प कर मर जाएं, बोलना नहीं है, चुप रहना है। आप डरते आ रहे थे और आप डरते भी रहेंगे। आपके डरने से एक फायदा होगा, जेलें नहीं भरेंगी। इतने लोगों को जेल में भरना आसान भी नहीं, तो आप घर में डर से दुबक कर सरकार की मदद कर रहे हैं। अपने घर को ही जेल समझ लीजिए। Do you get my point? राजनीतिक दलों में आम आदमी पार्टी ने सबसे पहले विदेशों में टीका भेजने को लेकर सवाल उठाया और प्रधानमंत्री को पत्र तक लिखा। दूसरे दल भी उठाने लगे, लेकिन गिरफ्तारी का विरोध करने में कांग्रेस आगे निकल गई। पोस्टर मामले में गिरफ्तारी के बाद रविवार को राहुल गांधी, प्रियंका गांधी, कांग्रेस प्रवक्ता पवन खेड़ा, कांग्रेस नेता जयराम रमेश ने इस पोस्टर को ट्वीट किया और कहा कि हमें भी गिरफ्तार करो। कई नेताओं ने तो इस पोस्टर को अपने प्रोफाइल पिक्चर में ही लगा लिया है। साथ ही कई आम लोगों ने भी ट्वीट किया कि हमें गिरफ्तार करो। अभी तक इनमें से किसी की गिरफ्तारी नहीं हुई है। रविवार शाम को आम आदमी पार्टी ने एक बयान जारी कर कहा कि ऐसे पोस्टर और छपवाएंगे। क्या वाकई में कांग्रेस और आम आदमी पार्टी दिल्ली में ऐसे पोस्टर छापकर लगाने का अब साहस करेगी?
हमारी वैक्सीन विदेशों में क्यों बेच दी? ऑक्सीजन क्यों नहीं है इस देश में? दवाइयां क्यों नहीं मिल रही इस देश में? क्यों लाशों को छिपाया जा रहा है? क्यों मीडिया को धमकाया जा रहा है जो लाशें दिखा रहा है? सब अपना काम कर रहे हैं। अगर कोई काम नहीं कर रहा था अपना, जो पकड़ा गया काम नहीं करते हुए वो आप हैं। इससे सवाल आपसे पूछे जाए।
ये पोस्टर मैं भी लेकर बैठा हुआ हूं, आपको कोई जांच करने की जरूरत नहीं है। और मैं भी यही कह रहा हूं कि मोदी जी हमारे बच्चों की वैक्सीन विदेश क्यों भेज दी।
अब अगर ये कहना और ये लिखना गुनाह है तो आप तत्काल हम लोगों को गिरफ्तार करके जेल में डाल दीजिए। जितनी संगीन धाराओं में एफआईआर लिख सकते हैं, एफआईआर लिख दीजिए, मुकदमा दर्ज कर दीजिए।
मोदी जी हमारे बच्चों की वैक्सीन विदेश क्यों भेज दिया? इतनी सी बात पर पोस्टर लिख देने से जेल हो गई। 27 मार्च को संयुक्त राष्ट्र की आम सभा में भारत के प्रतिनिधि ही कह रहे हैं, जितना देश के लोगों को टीका नहीं दिया उससे ज्यादा विदेश के लोगों को दे दिया। यही सवाल तो पोस्टर वाले ने पूछा है कि क्यों दिया।
India will not only be vaccinating 300 million of its own frontline workers over the next six months, but in the process has also supplied vaccines to over 70 nations. In fact, as of today, we have supplied more vaccines globally than have vaccinated our own people.
वैसे इसमें वाहवाही लूटने वाली कोई बात नहीं थी कि हमने अपने लोगों के लिए कम, दूसरों के लिए ज्यादा टीके भेजे।